नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी का स्वागत अभिनंदन है टीचर्स फैमिली, टीटी फैमिली, शिक्षकों के परिवार jaiswal Coaching Center पर पावर्ड बाय शिक्षा ही प्रकाश है। दोस्तों आज की क्लास में हम social science सामाजिक विज्ञान की क्लास की बात करेंगे, MP TET social studies practice set की बात करेंगे। आपके क्लास सिक्स टू एट जो आपका टीटी एग्जाम हो रहा है, यह practice set नंबर सेवन है। इसके पहले एनसीईआरटी बेस्ड जो है six practice set already complete कर चुके हैं, जिसका आई बटन पे प्लेलिस्ट ऑलरेडी दे दिया गया है। सारी क्लासेज फ्री ऑफ कॉस्ट है। साथ ही साथ इंस्टाग्राम, फेसबुक पेज और टेलीग्राम ग्रुप से अवश्य जुड़ जाइएगा लेटेस्ट अपडेट्स पाने के लिए। तो चलिए शुरुआत करेंगे पहले प्रश्न की तरफ, जो कि सबसे इम्पोर्टेंट प्रश्न हो जाता है कि राज्यसभा का सदस्य चुने जाने के लिए प्रत्याशी की उम्र जो है कितनी होनी चाहिए। जी हाँ दोस्तों, राज्यसभा लोकसभा दोनों इम्पोर्टेंट। राज्यसभा का सदस्य चुने जाने के लिए प्रत्याशी की उम्र होनी चाहिए। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन हमारा क्या हो जाएगा, पच्चीस, पैंतीस, तीस या इक्कीस साल। तो सभी लोग जानते हैं राज्यसभा का गठन उन्नीस सौ बावन में हुआ और यह उम्र तय की गई थी तीस साल। और लोकसभा का अगर पूछा जाता है तो लोकसभा का पच्चीस साल किया गया है। तो दोनों चीज़ें आपकी क्लियर हो चुकी हैं। इसके बाद अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान का चौवालीसवां संशोधन निम्नलिखित में से किस प्रधानमंत्री के समय में किया गया? प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी जी, चंद्रशेखर जी, चौधरी चरण सिंह या मोरारजी देसाई की बात करेंगे। तो आप सभी लोग जानते हैं भारतीय संविधान चौवालीसवें के अकॉर्डिंग देखा जाए तो इसमें आपका जो राइट ऑप्शन हो जाता है वह मोरारजी देसाई हो जाता है। इनके नेतृत्व वाली सरकार के समय यह चौवालीसवां संविधान संशोधन हुआ था। इसके बाद है सर्वोच्च न्यायालय का वह कौन सा न्यायाधीश था जिनके खिलाफ महाअभियोग प्रक्रिया आरंभ की गई लेकिन महाअभियोग का महाअभियोग पास नहीं हो सका। प्रक्रिया तो आरंभ किया गया था, किनके खिलाफ, कौन से न्यायाधीश जिनके खिलाफ जो है महाअभियोग प्रक्रिया आरंभ की गई लेकिन महाभियोग पास नहीं हो सका। क्या वह आपके के जी बालकृष्ण जी हैं, वी रामस्वामी जी हैं, सौमित्र सेन जी हैं या स्वतंत्र कुमार की बात कर रहे हैं? सर्वोच्च न्यायालय वह कौन सा न्यायालय था जिनके खिलाफ महाभियोग प्रक्रिया आरंभ की गई लेकिन महाभियोग पास नहीं हो सका? तो वह कहला जाता है वी राम रामास्वामी।
दोस्तों इनके खिलाफ जो है उन्नीस सौ तिरानवे में, मई उन्नीस सौ तिरानवे में महाभियोग प्रस्ताव ला गया, लेकिन महाभियोग पास नहीं हो सका। लेकिन बाद में इनको इस्तीफा जरूर देना पड़ा था, क्योंकि सुप्रीम, सुप्रीम कोर्ट के कोई भी जज इनके साथ बेंच पर बैठने को तैयार ही नहीं थे, इसलिए इनको इस्तीफा देना पड़ा। इसके बाद अगला प्रश्न है कि भारतीय संविधान की बारहवीं अनुसूची संबंधित है पंचायती राज व्यवस्था, नगर पालिका, केंद्र की भाषा से या केंद्र राज्य संबंधों से। तो भारतीय संविधान की जो बारहवीं अनुसूची संबंधित हो जाती है वह आपके नगर पालिका से संबंधित हो जाती है। इसके बाद अगला प्रश्न है कि वह कौन सा उपराष्ट्रपति था जिसका देहांत अपने कार्यकाल के दौरान हुआ? सभी बताइए, उस राष्ट्रपति का नाम बताइए। वह कौन सा राष्ट्रपति था जिसका देहांत अपने कार्यकाल के दौरान हुआ? या ऐसे भी प्रश्न आ सकता है कि भारत के किस राष्ट्रपति की मृत्यु पद में रहते हुई थी या उनके कार्यकाल के दौरान देहांत हुआ था। तो दोनों में से किसी का भी पूछा जा सकता है। तो डॉक्टर जाकिर हुसैन की बात की जाती है वैसे, लेकिन अकॉर्डिंग टू क्वेश्चंस यहाँ पे देखा जाए तो ऑप्शंस पर देखा जाए तो यहाँ पे कृष्णकांत का नाम आता है। पृथ्वी का कुल स्थलीय क्षेत्र का प्रतिशत कितना हो जाता है? तो वह हो जाता है उनतीस प्रतिशत। पहाड़, रेगिस्तान, मैदानी पठार, भू प्राकृतिक रूट में ये बटा हुआ है। टोटल उनतीस प्रतिशत की बात करते हैं। वायुमंडल की सबसे निचली परत कौन सी है? तो वायुमंडल की मध्य परत, निचली परत, तो सभी लोग जानते हैं क्षोभ मंडल सबसे निचली परत है। इस परत में क्या क्या होती है? इस परत में आपकी आर्द्रता हो गई, आर्द्रता के बाद जलकण होते हैं, जलकण के बाद वायुधुंध होता है, सभी मौसमी घटनाएं होती हैं। तो सभी मौसमी घटनाएं किस में होती हैं? आपके क्षोभ मंडल में होती हैं। सभी बहिर्जनिक भू आकृतिक प्रक्रियाओं के लिए एक समान शब्दावली प्रयुक्त की जाती है, वह पटल विरूपण है, अपक्षय है, कार्बोनेशन है या अनाच्छादन है। दोस्तों सभी बहिर्जनिक भू आकृतिक प्रक्रियाओं के लिए एक समान शब्दावली प्रस्तुत की जाती है, वह आपका अनाच्छादन कहला जाती है।
अगला, जैव मंडल में जीव तथा पर्यावरण के मध्य रासायनिक तत्वों के चक्रीय प्रवाह को जाना जाता है। गैसीय चक्र में जैव भू रासायनिक चक्र, जल चक्र या भू आकारिक की बात कर रहे हैं। तो जैव मंडल में जीव तथा पर्यावरण के मध्य रासायनिक तत्वों के चक्रीय प्रवाह को जाना जाता है तो वह जैव भू रासायनिक चक्र के रूप में जाना जाता है। इनके अकार्बनिक और अजैविक रूप में परिवर्तित होने की प्रक्रिया को ही जैव भू रासायनिक चक्र या बायो जी केमिकल कहते हैं। जैव मंडल में जीव तथा पर्यावरण के मध्य रासायनिक तत्वों के चक्रीय प्रवाह को कहा जाता है। तो भू रासायनिक चक्र की बात कर रहे हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न दिया गया दोस्तों, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ध्यान दीजिएगा। निम्नलिखित में से कौन सी एक कायांतरित शैल नहीं है? यानी कि हमें कायांतरित शैल की बात करते हैं। संगमरमर हो गया, स्लेट हो गया, क्वार्टजाइट हो गया, ये तीनों कायांतरित शैलें होती है, लेकिन जो चूना पत्थर है ये आपका कायांतरित शैल नहीं होता है। और कायांतरित शैल के उदाहरण भी हैं। ताप, दाब मूल विशेषता इनमें होती है। नए खनिजों के निर्माण इनमें बदलते रहते हैं। कायांतरित शैल के प्रमुख स्लेट, संगमरमर, हीरा, स्लिस्ट ये हो गए। हीरा भी होता है, क्वार्टजाइट की बात कर रहे हैं। अगला प्रश्न है, हड़प्पा संस्कृति सिंधु घाटी सभ्यता के अभिलेख मुख्यतः किस वस्तु पर बने मिले हैं? ये आपके हिस्ट्री से प्रश्न है। शिलाओं से, मुहरों से, स्तंभों से या ताम्रपत्रों से बने हुए हैं। तो सभी लोग जानते हैं हड़प्पा संस्कृति के अभिलेख मुख्यतः जो है आपके किस वस्तु से बने हुए, तो मुहरों पर बने हुए हैं। और हड़प्पा पूर्वोत्तर पाकिस्तान के पंजाब का एक पुरातात्विक स्थल था। सिंधु घाटी सभ्यता के अनेक अवशेष यहाँ से प्राप्त हुए थे। तो पाकिस्तान पंजाब की बात करेंगे। उत्तर वैदिक काल में आर्य संस्कृत का केंद्रीय स्थल था। सप्त सिंधु प्रदेश, गंगा यमुना, मगध या दक्कन की बात करेंगे तो उत्तर वैदिक काल में आर्य संस्कृत का केंद्रीय स्थल था और वह कहला जाता है गंगा यमुना दोआब। यहीं पर कुरु एवं पांचाल जैसे विशाल राज्य थे। कुरु आपने सुना होगा। और यहीं से आर्य संस्कृत की पूर्वी से प्रस्थान का कोराल, काशी और इनका विदेह तक फैला हुआ था, गंगा यमुना दोआब।
भारत के प्राचीन नगरों का पतन जो है urban decay in India 300 at 1000 नामक प्रसिद्ध पुस्तक के लेखक कौन है? भारत के प्राचीन नगरों के पतन के नामक प्रसिद्ध जो है पुस्तक के लेखक कौन है? तो वे कहला जाते हैं रामशरण शर्मा जी। ये प्रमुख इति, इतिहासकार और शिक्षाविद थे। इन्होंने भारतीय इतिहास को वंशवादी कथाओं से मुक्त कर सामाजिक और आर्थिक इतिहास से लेखन की प्रक्रिया करने वाले में गिने जाते हैं और इनकी बहुत सी रचनाएं प्रकाशित हुई हैं। भारत के प्राचीन नगरों का पतन जिनमें से प्रमुख है। हिंदू विवाहित महिलाओं का पृथक निवास एवं भरण पोषण अधिनियम कब पारित हुआ? जी हाँ दोस्तों, सभी लोग कमेंट कीजिएगा। हिंदू विवाहित महिलाओं का पृथक निवास एवं भरण पोषण अधिनियम कब पारित हुआ? तो 1946 में पारित हुआ था। किसकी बात करेंगे दोस्तों? 1946 में जो है हिंदू विवाहित महिलाओं का पृथक निवास भरण पोषण अधिनियम पारित हुआ। भारतीय समाज के इतिहास में 1856 का वर्ष महत्वपूर्ण सिद्ध हुआ। क्योंकि, क्यों सिद्ध हुआ? क्योंकि हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम पारित हुआ था। भारतीय समाज के इतिहास में 1856 का वर्ष महत्वपूर्ण इसलिए सिद्ध हुआ क्योंकि 1856 में हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम पारित हुआ था। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारतीय इतिहास में सेन युग किस काल के लिए प्रयुक्त होता है? तो भारतीय इतिहास में सेन युग की अगर बात करते हैं तो यह गुप्त काल के लिए प्रयुक्त होता है। इसे भारतीय संस्कृति में प्रचार प्रसार, धार्मिक धार्मिक सहिष्णुता हो गया, संस्कृति हो गया, आर्थिक समृद्धि हो गया, साहित्यिक हो गया, इनके कारण गुप्त काल को प्राचीन भारत का सेन युग कहा जाता है। किसके कारण? प्रचार प्रसार, धार्मिक सहिष्णुता, संस्कृति, आर्थिक समृद्धि, साहित्यिक प्रगति, ठीक है, इनके कारण। श्रवण बेलगोला स्थित बाहुबली की महान प्रतिमा का निर्माण किसके काल में हुआ? होयसल, गंग, राष्ट्रकूट या चालुक्य की बात करते हैं। तो श्रवण बेलगोला स्थित जो बाहुबली की महान प्रतिमा का निर्माण किसके काल में हुआ? तो वह कहला जाता है दोस्तों गंग की बात करेंगे, गंगवंश, ठीक है, गंगवंश की बात की जा रहे हैं। और इसका निर्माण गंगवंश के मंत्री कौन थे दोस्तों? आपके श्रवण बेला, श्रवण बेलगोला स्थित बाहुबली महान प्रतिमा है, गंगवंश के जो मंत्री थे और सेनापति चामुंड राय ने करवाया था। किसने करवाया था?
चामुंड राय ने। अगर प्रश्न आता है तो चामुंड राय की बात करेंगे। और ये जो श्रवण बेलगोला जो प्रतिमा है ये किनके लिए एक तीर्थ स्थल है? तो ये दोस्तों आपके जैनियों के लिए हो जाता है, जैनियों के लिए प्रमुख तीर्थ स्थल माना जाता है। इंडिका के लेखक कौन है? तो इंडिका के लेखक मेगस्थनीज की बात कर रहे हैं। मेगस्थनीज एक यूनान का एक राजदूत था जो चंद्रगुप्त के दरबार में आया था। उसने भारत को देखा और अनुभव किया और वर्णन उसने इंडिया नामक पुस्तक में किया था। कंबुज स्थित अंगकोरवाट का विष्णु मंदिर किसने बनवाया? शूरवर्मा प्रथम, जयवर्मा चतुर्थ, शूरवर्मा द्वितीय या यशोवर्मा तृतीय। तो कंबुज स्थित अंगकोरवाट का विष्णु मंदिर जो है किसने बनवाया था? तो शूरवर्मा द्वितीय ने बनवाया था। किसने? शूरवर्मा द्वितीय ने बनवाया था। सम्राट अशोक के किस बृहद शिलालेख में पड़ोसी देशों का वर्णन दर्शाया गया है? तो सम्राट अशोक के जो है तेरहवीं बृहद शिलालेख में पड़ोसी देशों का वर्णन किया गया है। तेरह शिलालेख में पड़ोसी राज्यों का वर्णन किया गया है। अशोक के तेरहवें लेख के अनुसार उसने अपने राजाभिषेक आठ वर्ष के बाद जो है कलिंग का युद्ध लड़ा था और इस युद्ध में अशोक के जीवन में बहुत प्रभाव भी पड़ा। उसने अहिंसा, सत्य, दान, परोपकार, प्रेम का रास्ता अपनाया था। रविन्द्रनाथ टैगोर के किस उपन्यास का प्रमुख पात्र निखिल है जो देशभक्त से बढ़कर मानवता में विश्वास रखता है? तो वह दोस्तों घर बाइरे, डी ऑप्शन सही हो जाएगा। हिंदुस्तान गदर पार्टी की स्थापना किस वर्ष हुई? तो हिंदुस्तान गदर पार्टी की स्थापना 1913 में हुई, 10 मई 1913 को। गदर पार्टी के महान नेता कौन थे? गदर पार्टी के महान नेता सोहन सिंह भाकना, करतार सिंह और लाल हरदयाल। अगला प्रश्न आता है, दिरहम क्या है दोस्तों? दिरहम क्या था? सोने का, तांबे का, चांदी का मिश्रित धातु बोला जाता है। दिरहम को क्या बोला जाता है सभी बताइए। दिरहम है, देखिए, दिरहम, दिरहेम या दिरहम एक चांदी का सिक्का था। अभी भी कई अरब राज्यों में मुद्रा की एक इकाई है। यह द्रव्यमान से संबंधित इकाई थी। यह प्राचीन नाम ग्रीक मुद्रा या द्राचमा से निकला था। इस्लामिक दिनार का जो है 22 के सोने का एक विशिष्ट वजन है जो चार दशमलव दो पाँच ग्राम के बराबर होता है। तो हम एक चांदी के सिक्के की बात करेंगे दिरहम, और ये संयुक्त अरब अमीरात की एक मुद्रा है। अगले प्रश्न की बात कर लेते हैं। अगला प्रश्न है, शेर शाह सूरी का अंतिम अभियान किस शासक के विरुद्ध था? शेर शाह सूरी का अंतिम अभियान जो है कलिंजर, कलिंजर शासक के विरुद्ध था। कलिंजर शासक या कलिंजर के किले के विरुद्ध था। राजा राममोहन राय के प्रयासों में बंगाल में सती प्रथा को किस अधिनियम के अंतर्गत निषेध घोषित किया गया? किसके अंतर्गत किया गया था? नियमन X B I A D अठारह सौ उनतीस। राजा राममोहन राय के प्रयासों से बंगाल में सती प्रथा को किस अधिनियम के अंतर्गत निषेध घोषित किया गया? तो बंगाल संहिता का सती विनिमय X V I I A D अठारह सौ उनतीस। इसमें भारत के तत्कालीन जो गवर्नर जनरल लॉर्ड विलियम थे उनके द्वारा यह पारित किया गया था। इससे पूरे ब्रिटिश भारत में सती प्रथा की अवैध जो है बना दिया गया था। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में संशोधन किस वर्ष में हुआ? तो भारतीय संविधान की प्रस्तावना में अगर संशोधन की बात कर रहे हैं तो सत्रह सौ, उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था। कब हुआ था? उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था। वह संवैधानिक संशोधन जो शिक्षा के अधिकार से संबंधित कहलाता है, बयालीसवां संविधान संशोधन, बावनवां, इकसठवां या छियासीवां की बात करेंगे। तो वह संवैधानिक संशोधन जो शिक्षा अधिकार से संबंधित हो जाता है वह आपका छियासीवां संविधान संशोधन की बात करते हैं। दो हज़ार दो में संविधान अनुच्छेद इक्कीस ए भाग थ्री के तहत छियासीवें संशोधन विधेयक में छः से लेके चौदह वर्ष तक के सभी बच्चों को मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा के लिए अधिकार में मौलिक अधिकार के रूप में प्रभावी बनाया गया था।
किसी समिति की सिफारिशों को आधार मानकर भारतीय संविधान में मूल कर्तव्य जोड़े गए तो सरदार स्वर्ण समिति। सरदार स्वर्ण सिंह समिति के सिफारिश के आधार पर ही भारतीय संविधान में मूल कर्तव्य जो है जोड़े गए थे और इन्हें मानने के लिए किसी नागरिक को बाध्य नहीं किया जा सकता है। और ये आपके बयालीसवें संविधान संशोधन के बाद यह जोड़ा गया था। किसके? बयालीसवें संविधान संशोधन के बाद जोड़ा गया। भारत सरकार ने काका कालेलकर को अन्य पिछड़ा वर्ग आयोग का अध्यक्ष नियुक्त किया। नियुक्त का वर्ष कौन था? तो नियुक्त का वर्ष था उन्नीस सौ तिरपन। भारत के संविधान में धर्मनिरपेक्षता का अर्थ क्या होता है? तो भारत के संविधान में धर्मनिरपेक्षता का अर्थ होता है राज्य के सभी धर्मों को मान्यता देता है, परंतु उसका अपना कोई जो है धर्म नहीं होता है। धर्मनिरपेक्षता का यही है कि राज्य के सभी धर्मों को मान्यता देगा, लेकिन उसका अपना कोई धर्म नहीं होगा।